तो हलो वाइस मैं आप लोगों कुछ यूनिक क्वेस्टेंज बताऊंगे सब घर में बन्द हो चुके हैं कोई स्कुलिंग ने कोई कॉलेज ने और उपर से जब बोर्ट्स की वाथ हो तो अलगी खौफ होता है मन में मैं खुद एक स्टूडेंट हूँ तो मैं समझ सकती हूँ हम सब के सब टोटली डिपेंड हो चुके हैं ओनलाइन एजुकेशन पर तो चलिए थोड़ा सा पढ़ाई स्टार्ट करता है मुँछ ऐसे क्वेस्टेंज आपको बताऊंगी जो कि बहुत बार रिपीटेड हैं और ह और सबके सब NCRT से मैंने लिया हैं वेस्टेंज बताऊंगी होप सबको समझ आएगा ना समझ आए आप लोग प्लीज कमेंट करिएगा मैं दुबारा बताऊंगी लेकिन प्लीज समझ येगा क्योंकि ये स्टेंज बहुत जाला घुमा देते थे बोर्ट में मेरे टाइम त इसे कहते हैं हम A इसे कहते हैं B और इसे कहते हैं C ठीक है क्वाद्रिटिक टर्म में इससे हम कह सकते हैं A X स्क्वेर प्लस और मैंस एनिधिंग बी एक्स प्लस और मैंस C is equal to 0 अब इसके हम लोग क्वेस्टेंस करेंगे अब इसका यदि हम लोग सॉल्यूशन निकालने जाता है अनेधर रूल लगाने पर बहुत ज्यादा रूल से हैं हम इसमें चले इसको थोड़ा शॉट करते हैं स्रीधर अचारय फॉर्मूला जो है हम वो लगाएंगे हैं ठीक है अब इसे क्या करते हैं एक्स इस एक्वाल स्टू माइनस बी प्लस माइनस इन रू यह स्क्वार माइनस पूर एसी बाइ टू ए यह इसका रू बाइ स्रीधर अचारय फॉर्मूला अब इसको हम लोग कनवर्ट करते हैं अब यहां बी का वैल्यू क्या है माइनस तो जो कि पहले से है तो इसको माइनस को हम हटा लेंगे इन चले में लिख देती हूं आप लोग के समझ के लिए प्लस माइनस इसका स्क्वार करेंगे हम लोग माइनस 4 एक वैल्यू यहां 3 है और स्थी का वैल्यू यहां 2 है अब क्या करते है इसको सोल पकते हैं वह जाए का लोगो और टो तो हम्मारो जाएगा 36 जाएगा 36 जाएगा 36 जाएगा 34 जाएगा है 24 होगा चुलिए इसको नेक्सट लेकर देते हैं हुआ हुआ जाएगा और टुटल जीरो है अब इसको थोड़ा से सॉल्व करते हैं करते हैं ठीक है अब यह तू रूट 6 और हम इसे रूट 6 इंटू रूट 6 लिख सकते हैं क्योंकि इसका जब हमें एक दोनों को मल्टिप्लाई करेंगे तो इसका वैल्यो आजाएगा 6 चुकी यह है कि इसको कर देते हैं एक रूट से यह रूट सिक्स कहा है तो अब इसको स्टार्ट करते हैं फिर से हम इसे यहां में कर देती हुआ इसे हम यहां ऐसे लिख सकते हैं तू रूट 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 झाल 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 पुरूँ प्रेफ टूँ प्रेफ मैं वतल पॉप आप जी अजया तियुक्त पिट एक्ट गञ थे बित भी एक रहर विनस फिट एक्स तर्ट Q4, इसको हम थोड़ा से सिंप्लिफाई करता है, इसको सब को 2 से डिवाइट कर देता है, यह हो जाएगा, x² प्रस 3 रूट 3x-60 इकोल टू जीरू, अब लगा देते हैं, वारपस से वह पॉर्म भी, इसको डारेक्ट पोकर देते हैं, तो देते हैं, माइनस 3, रूट 3, प्रस्माइनी सुझाएगा, 0.47 रूट 3, इसको तो आफ दोते हैं, 3 को मान गींठी है, वीएट 3, प्रस्माइनी आज वाक्त तो कि अटдо रूट 3 by 2 10 to root 3 is equals to alpha beta equals to root 3 minus 3 minus 7 by 2 minus 10 root 3 by 2 minus 5 root 3 hence alpha and beta equals to 2 root 3 and minus 5 root 3 answer यह last question है इस वीडियो को अभी से करते है इसको इससे multiply करते है ठीक है तेन हो जाएगा x square minus 1 by x equals to 3 इसको इदर कर देते हैं x square minus 1 equal to 3 x x square minus 3 x minus 1 equals to 0 नौ एक वैल्यू तो 1 बीक वैल्यू 3 और सी का वैल्यू 1 है अचले लगा देते हैं x equals to minus b plus minus 2 over b square minus 4ac by 2e minus 3 plus minus b square यहां के हो जाएगा 9 minus 4ac minus minus plus हो जाएगा 4 by 2 minus 3 plus minus minus यह जाएगा root 13 by 2 अब अब अर्फा कर निकाल जेते हैं वेली अर्फा को हो जाएगा minus 3 plus root 13 by 2 and beta का वैल्यू हो जाएगा minus 3 minus 13 by 2 and this is the answer तो इन 5 questions को आप लोग करिएगा घर पे खुद से practice करिएगा यदि आप यह 5 questions बिना देखे कर लेते हैं आपका quadratic का basic बिल्कुल clear है three number सारे questions आप से पन्जाएँगे मताय करते हूँ और थोड़े long questions को बताने के हुआ है